तो चलिए देख लेते हैं चार कौन से नियम बनाए गए हैं जो आपके bpsc के आने वाले एग्जाम में लागू होंगे। यानी कि अगर आप दोस्तों 67वीं bpsc का एग्ज़ाम देने वाले हैं, वैसे तो कैंसिल हो गया है, लेकिन ये बहुत ही जल्द आपको एग्ज़ाम करा लिया जाएगा, क्योंकि माननीय चीफ मिनिस्टर जी ने साफ तौर पे कहा है कि हम इस मामले को बहुत ही जल्द निपटाएंगे और इस पे काम जारी है। इस पे जो भी जांच वगैरह है लगातार आज सुबह से ही जांच वगैरह हो रही है और जांच को ख़त्म करने के बाद तुरंत यहां पे इसी पे बैठक होगी कि एग्ज़ाम कब लिया जाए, इसी मुद्दे पे बैठक होगी। लेकिन बैठक कब होगी? जब ये जांच फाइनल हो जाएगा तब। और इससे पहले cdpo का एग्ज़ाम है 15 मई को, यानी कि बाल विकास परियोजना पदाधिकारी एग्ज़ाम है। और इसी एग्ज़ाम से सबक लेते हुए फर्स्ट टाइम दोस्तों इसमें ये नियम लागू होगा कि 15 मिनट के बाद, जैसे कि 12 बजे से आपका एग्ज़ाम शुरू है तो पौने बारह के बाद अगर आपका 5 मिनट भी लेट हो जाता है तो आपको एग्ज़ाम सेंटर में अंदर जाने नहीं दिया जाएगा। ये नियम लागू किया गया है। इसीलिए अगर आप CDPO का एग्जाम देने वाले हैं तो दोस्तों पहले ही सेंटर पे चला जाइएगा, रिस्क मत लीजिएगा। हाँ, ये बात अलग है कि आपका 12 बजे से एग्जाम है तो 10:30 बजे आप एग्जाम सेंटर में जा करके बैठ सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन लेट करके नहीं जाना है, पहले चले जाइएगा, फायदा होगा, लेट नहीं करना है। चार ठो नए नियम बनाए गए हैं। देखिए यहाँ पे 10 मई आपको कम से कम एक महीने लगेगा, लेकिन ज़्यादा लेट दोस्तों नहीं लगेगा, क्योंकि डेढ़ महीने के बाद बारिश का मौसम आने वाला है। अगर एक बार बारिश स्टार्ट हो गया, बहुत दोस्तों प्रॉब्लम होता है, बारिश में बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम हो जाता है। सरकार चाह रही है कि जल्दी से जल्दी मामले का जांच खत्म करके जो भी दोषी पाया जाएगा उसको सॉर्ट आउट करके मैटर को, और जल्द से जल्द अभ्यर्थियों को, तो सरकार चाह रही है कि जल्दी से जल्दी इस मामले को निपटा लिया जाए। लगातार जांच वगैरह चल रही है। चार ये नए नियम बनाए गए हैं देखिए, और यहाँ पे यूपीएससी की तर्ज पे, क्योंकि देखिए अब क्या है कि डिजिटल जमाना हो गया है। यह दोस्तों bpsc 67वीं bpsc का एग्जाम कैंसिल हो गया है कि जांच सौंपी जा चुकी है और जांच रिपोर्ट आने के बाद एग्जाम डेट कब पता चलेगा? जब जांच रिपोर्ट आ जाएगी तब। तो अभी तो मामले की जांच हो रही है, कम से कम 15 दिन तो दोस्तों लगेगा मिनिमम। 15 दिन में अगर जांच फाइनल हो जाता है तो 7 दिन तो कम से कम और रख लीजिए जांच, जांच रिपोर्ट जो है उसको लेने देने में, और उसके बाद आपको तुरंत एग्जाम, क्योंकि यहाँ पे सरकार पूरी तरह से देखिए स्ट्रिक्ट है, वो चाह रही है कि जल्दी से जल्दी इस मामले का निपटारा कर लिया जाए, क्योंकि लगातार ये मीडिया के नज़र में चला गया है, तो ये जल्दी से जल्दी इसका एग्जाम लेंगे, इसको टालेंगे नहीं। अभी CDPO का देखिए एग्जाम होने वाला काफ़ी स्ट्रिक्ट रहेगा, एकदम देखिएगा कितना ज़्यादा वहाँ पे अनुशासन के साथ एग्जाम लिया जाएगा और सारी चीज़ें नियम कानून फॉलो की जाएगी। जो भी आगे आगे खबर जो भी आएगी आपको बताने का प्रयास करें।